दोस्तों आज मैं आपको बिल्कुल ताज़ा खबर दूंगा Bike और स्कूटर संबंधित, जिसमें मैं आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में भी बताऊंगा, जिससे आप लोग लेटेस्ट न्यूज़ से हमेशा अपडेट रहें। पहली न्यूज़ की हम बात करें तो आप जानते हैं ये दिसंबर का महीना है और पिछले महीने नवंबर में बजाज कंपनी ने हीरो कंपनी को पीछे कर दिया है सेल्स में। मतलब कि बजाज कंपनी ने अपने Bike और स्कूटर ज़्यादा बेचे हैं हीरो कंपनी के मुकाबले। अब आने वाले महीनों में क्या हो इसके बारे में नहीं जानता हूँ, लेकिन नवंबर महीने में ये न्यूज़ है कि बजाज कंपनी ने पीछे किया हीरो कंपनी को। अब अगली न्यूज़ की हम बात करें दोस्तों तो आप जानते हैं इस समय इलेक्ट्रिक स्कूटर का, इलेक्ट्रिक Bike का बिल्कुल एकदम होड़ मची हुई है, मतलब कि बहुत ज़्यादा हवा है, बहुत सारी कंपनियां आ रही हैं और उसके बाद नए नए स्कूटर आ रहे हैं। तो इसी संबंधित मैं आपको बताना चाहता हूं कि जैसे कि एक बाउंस कंपनी है, उनका इन्फिनिटी वन करके एक स्कूटर आ रहा है और वो जल्द ही लॉन्च हो जाएगा, जिसके साथ ब्रांड एम्बेसडर हैं ऋतिक रोशन। और इस कंपनी में जैसे कि आपको सत्तर पचहत्तर हज़ार या पचासी हज़ार रुपये तक स्कूटर मिल जाएगा। और इसमें जैसे बैटरी चार्जिंग के ये पैंतीस सौ स्टेशन बनाएंगे, पैंतीस रुपये आप मात्र देंगे और जाकर अपनी बैटरी स्वैप कर सकते हैं, बैटरी बदल सकते हैं। और आप चाहें तो जैसे सब्सक्रिप्शन ले लेंगे तो महीने में जितनी बार आप बैटरी बदलना चाहें बदल सकते हैं। मतलब इसमें भी अच्छी सुविधा है, ये शायद कम कीमत में आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर देने की कोशिश कर रहे हैं। पैंसठ किलोमीटर इसकी स्पीड होगी, टॉप स्पीड होगी, लेकिन इन्होंने ये ज़्यादातर कहीं शो नहीं किया कि कितना चलेगा। मुझे लगता है जैसे अस्सी पचासी हज़ार रुपये, अस्सी पचासी किलोमीटर चलने वाला इनका स्कूटर होगा, जिसमें जैसे कि रिवर्स मोड होगा और पंचर हो जाएगा तो जैसे आप लोग पैदल लेकर चलते हैं तो उतनी धीरे धीरे ये स्कूटर चलेगा। मतलब बहुत सारे इनके अंदर रिवर्स रिवर्स चार्जिंग भी इसके अंदर रहेगी और बाकी डिजिटल मीटर, ये सारी चीज़ें तो आप जानते हैं, और जियो फेंसिंग, कनेक्टिविटी, ये सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाएंगी। तो ये कम कीमत में स्कूटर आएगा और जल्द ही जैसे इसकी चार सौ निन्यानवे रुपये से बुकिंग शुरू है। आप चाहें तो, मतलब मैं ऐसे बिना देखे तो नहीं कह सकता हूँ कि आप बुक कर सकते हैं, आपकी मर्जी, आप अपने पैसे कहीं भी लगाएं, उससे मुझे कोई मतलब नहीं, लेकिन मुझे आपको न्यूज़ देनी थी जो कि मैंने आपको बताया। अब ये तो हुई दूसरी न्यूज़। और दोस्तों आप ये जानते हैं जैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर का इस समय जैसे बहुत सारी कंपनियाँ आ रही हैं, ओला कंपनी की भी जैसे वो खेप तैयार हो चुकी है। खेप का मतलब आप समझ लें कि जो डिलीवरी देनी है इनको वो सारी चीज़ें तैयार हैं, जल्द ही डिलीवरी शुरू हो जाएगी ओला कंपनी की। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे इस समय सरकार अपने इंडिया में इलेक्ट्रिक स्कूटर को बढ़ावा दे रही है, चलाने पर भी और बनाने पर भी, बेचने पर भी, जिससे लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको चलाएँ और पेट्रोल पर निर्भर ना रहें। इसके लिए भारत सरकार जैसे सब्सिडी दे रही है, इसलिए जल्द से जल्द बहुत सारी कंपनियाँ बन रही हैं और बहुत सारे स्कूटर लॉन्च हो रहे हैं। ऐसे में आप चाहें तो अपने मनपसंद का कोई भी स्कूटर खरीद सकते हैं अगर आप चाहते हैं इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदना। ये तो बहुत काम की बात थी कि जैसे कि सब्सिडी की वजह से इतने सारे स्कूटर बहुत ज़्यादा ज़्यादा जल्दी जल्दी बन रहे हैं और नई नई कंपनियां आ रही हैं। और बाकी जैसे कि आप चाहें चाहे जिस कंपनी का खरीदें उसमें नाम लेने से कोई मतलब नहीं है। और अगली न्यूज़ की हम बात करें तो दोस्तों बीएसए कंपनी की जैसे गोल्ड स्टार एक Bike है जो कि 650 सीसी की है, बहुत जल्द महिंद्रा के मतलब कि महिंद्रा के नीचे, वो ये विदेशी कंपनी है, जब यहाँ पे आएगी तो महिंद्रा के अंडर में काम करेगी और इसकी Bike जैसे गोल्ड स्टार ये बहुत जल्द लॉन्च हो जाएगी और आप इसको खरीद सकते हैं। आप 650 सीसी की है, तीन चार लाख रुपए की Bike होगी, देखने में तो अच्छी ही है, थोड़ा सा प्रीमियम लगती है, अब पता नहीं चलने में कैसी है, ये सब आने के बाद होगा। लेकिन ये आप जानें कि आपके पास जैसे कि रॉयल इनफील्ड के अलावा इसका भी ऑप्शन हो जाएगा। बीएसए आप जानते हैं पहले से बाइक ये साइकिल बनाते थे और इनकी साइकिल भी काफ़ी अच्छी आती थी, तो आने के बाद इनके बारे में और अधिक मैं आपको जानकारी दे दूंगा दोस्तों। और दोस्तों अगली न्यूज़ की हम बात करें तो आप जानते हैं वीवो एक स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी है और इन्होंने रजिस्टर्ड किया है ईवी में, मतलब ये भी इलेक्ट्रिक वाहन बनाना चाहते हैं, इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाना चाहते हैं, उसके लिए रजिस्ट्रेशन किया गया है। और अब जैसे कि साल दो साल में इनके भी इलेक्ट्रिक स्कूटर हो सकता है आ जाएं दोस्तों। तो मतलब अब मोबाइल बनाने वाली कंपनियां भी इलेक्ट्रिक स्कूटर बना रही हैं, तो आप मतलब ये सोच सकते हैं कि कितना जैसे अपने यहाँ जादू हो गया है कि मतलब सब लोग इलेक्ट्रिक स्कूटर बना रहे हैं। अब आने के बाद जैसे अब आप ये ना सोचें कि वीवो कंपनी का अगले महीने आ रहा है या अगले साल आ रहा है, जब बन जाएगा, अभी तो रजिस्टर्ड हुआ है, जल्द ही बनेगा और बनेगी ये स्कूटर और Bike, तो उसके बाद आएंगी। हाँ, ये न्यूज़ आपके लिए बहुत ज़रूरी थी कि मतलब वीवो कंपनी भी आपको इलेक्ट्रिक Bike या इलेक्ट्रिक स्कूटर देने की कोशिश करेंगे या फिर देंगे दोस्तों। तो आपको ये न्यूज़ कैसी लगी दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और आप अपने इस चैनल को bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारी हर आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।